हेलो दोस्तों स्वागते आपका My Photography चैनल में दोस्तों आज का विश्य है Shutter Priority Mode दोस्तों आगर आपने हमारे इस चैनल पे जो Photography Exposure के जो तीन पिलरे aperture, shutter speed और ISO इसके बारे में आगर आपने वीडियो नहीं देखा तो सबसे पहले आप जाके उस वीडियो को देख लो और पिछले हफते में इने aperture priority mode क्या होता है उसके बारे में भी मैंने उस वीडियो में बताया है तो उसका भी link में description में डाल दूँगा तो सबसे पहले आप वो वीडियो जाके देख लो दोस्तों पिछले वीडियो में हमने देखा था कि aperture priority mode क्या होता है उसमें क्या होता है कि आपको जो भी aperture की value चाहिए वो आप camera को दे देते है और आपका camera तो आपके aperture के इस सबसे camera खुद बखुद ISO और shutter speed set कर देता है automatic set कर देता है और आपको आपकी जो भी तस्विर आपको well exposed करके आपको दे रहता है लेकिन shutter priority mode में क्या होता है कि आप shutter speed का जो भी value है आपको camera को देना पड़ता है और camera आपको aperture value और ISO वो खुद automatic set करके आपको एक well exposed photo देता है तो shutter priority mode का इस्तिमल कर और कैसे किया जाता है जैसे कि football की match चौल भी वहापे आप photography कर रहे bird की photography कर रहे car racing की photography कर रहे तब उस time पे आपको manual photography करने की कोई जरूरत ने अगर आप manual photography कर रहे मतलब उस time पे आप ISO भी set कर रहे shutter speed भी set कर रहे aperture भी set कर रहे तो उस time पे आपका time तो जाएगा लेकिन आपको जो moment चाहिए वो भी आपके हाथ से निकल जाएगा तब उस time पे आपको जरूरत पड़ती है shutter speed की तब आपके पास बहुत अच्छा option है कि आपको सिधा आप अपनी camera को shutter priority mode पे डाल दो और आपके camera को आप बता दो कोई मुझे ये shutter speed चाहिए तो वो shutter speed का जो value camera को आप देंगे उसी साब से वो aperture और ISO set करेगा और आपको जो भी आपके दिमाग में जो तस्वीर है वो आपको दे देगा shutter priority mode के 4-5 तरह से use होता है जैसे के fast shutter speed slow shutter speed motion blur long exposure और high speed sync तो इसमें shutter priority के use होते तो इसके बारे में जो हमारे आने वाली जो वीडियो उसमें हम ज़रूर बात करेंगे तो simple सी बात है आगर आपको fast shutter speed और slow shutter speed की आगर photography करने है तो आपने camera को shutter speed set करके देदो और आपका time भी बच जाएगा तो इस तरह से दोस्तों अगर आपको जो भी shutter speed चाहिए मतलब आप fast shutter speed फोटोग्राफी कर रहे या फिर slow shutter में फोटोग्राफी कर रहे तो आपको जो भी shutter speed का value चाहिए वो आप camera को देदो और camera आपको अपने इस साब से aperture आपको कैसा लगा लाइक को अपने दोस्तों की साथ share को कमेंट करना ना भोलो दोस्तों और सब्स्राइब कोरो धन्यवाद क्रिया âफ मारेँ क कर स्यूक्राइब कर दोस्तों कैसी झाटने को और संदूर कर स।